जय श्री कृष्णा। आइए सुनते हैं मौनी अमावस्या पर पीपल देवता की यह कथा कि कैसे पीपल देव ने एक गरीब ब्राह्मण ब्राह्मणी को धन धान्य से पूर्ण किया। एक समय की बात है, किसी गांव में एक ब्राह्मण और ब्राह्मणी रहते थे। वे दोनों रोजाना पीपल की पूजा किया करते थे। बिना पीपल की पूजा किए ना तो अन्न ग्रहण करते थे और ना ही जल ग्रहण करते थे। जब भी वह ब्राह्मण देव पीपल की पूजा करते थे तो उन्हें एक आवाज़ सुनाई देती थी, मैं देऊं तू मांग, मैं देऊं तू मांग, अर्थात मैं देना चाहता हूँ, मांग लो। यह बात सुनकर ब्राह्मण देव सोचते थे कि आवाज़ आखिर कहाँ से आ रही है, क्या पीपल के ऊपर कोई बैठा है या फिर किसी भूत प्रेत का साया है। यह सोचते सोचते और चिंता करते करते ब्राह्मण अपने घर गए और एक दिन घर जाकर विचार करने लगे। बहुत समय बीत गया, तब ब्राह्मणी बोली, आप चिंतित क्यों हो रहे हैं और आप दिन ब दिन सूखते जा रहे हैं? तब ब्राह्मण बोले, पूछो मत। वह बोली, आपको क्या चिंता है? तब ब्राह्मण बोले, मैं जब भी पीपल की पूजा करता हूँ तो उसमें से एक आवाज़ आती है, मैं देऊँ तू मांग, मैं देऊँ तू मांग। पता नहीं वह आवाज़ कहाँ से आती है, क्या कोई भूत प्रेत है? तब ब्राह्मणी कहती है कि वे ब्रह्मदेव हैं, क्योंकि पीपल में ब्रह्मदेव का रूप है, आप मांग लो। वह बोला, मुझे नहीं पता कि मैं क्या मांगूं। ब्राह्मणी बोली, आप कहना सोलह साल की काया दे, हजार साल की माया दो, बेटे पोते का परिवार दो, सारा सुख संसार दो। अगले दिन आखिर पीपल सींचने ब्राह्मण गए, तब फिर से वही आवाज सुनाई पड़ी, मैं देऊं तू मांग, मैं देऊं तू मांग। ब्राह्मण देव बोले, मुझे सोलह साल की काया दो, हजार साल की माया दो, बेटे पोते का परिवार दो, सारा सुख संसार दो। तब पीपल देव बोले, ब्राह्मण देखने में तो बहुत सीधे साधे लगते हैं, पर सारा कुछ मांग लिया। लेकिन पीपल देव ने कहा, जो तुमने मांगा वह सब तुम्हें मिल जाएगा। तब ब्राह्मण देव वहां से चल दिए और विचार किया कि जो भी मैंने मांगा क्या कम मांग लिया, लेकिन पीपल देव ने कुछ नहीं दिया। ऐसा ही विचार करते करते वह अपने घर को चल दिए और यही विचार करते करते अपने घर से आगे निकल गए। ब्राह्मणी ने यह सब कुछ देखा और ब्राह्मण के पीछे से आवाज़ दी, क्या आप अपने घर को ही भूल गए? तब ब्राह्मण कहते हैं, अपनी तो एक छोटी सी झोपड़ी थी, यह कब और कैसे बदल गई? अभी तो थोड़ी देर पहले पीपल सींचने गया था तो झोपड़ी थी। ब्राह्मणी बोली, मैं आपको कहती थी न, पीपल देव ब्रह्मा जी के रूप हैं। पीपल से जो कुछ मांगना था आपने मांग लिया, अब हमारे पास सब कुछ आ गया है। मुझे तो पीपल देव ने सब कुछ दिया, मेरे तो हाथ खाली हैं, मैं तो खाली हाथ आया। ऐसा ब्राह्मण ने कहा। तब ब्राह्मणी कहती है, पीपल देव ने तो हमें बहुत कुछ दे दिया, आप अंदर आइए और देखिए, पीपल देव ने हमें सब कुछ दे दिया है। पीपल देव की माया नहीं समझ कोई पाया, आपने तो मुझे बहुत कुछ दे दिया। ब्राह्मण देव ने पूरे गांव में बताया कि सभी लोग पीपल देव की पूजा करें। मान्यता है कि पीपल के पेड़ की पूजा खास तौर पर ग्रह दोष दूर करने के लिए की जाती है। कहते हैं कि पीपल के पेड़ की पूजा से शनिदेव प्रसन्न होते हैं। इसके साथ ही आर्थिक परेशानियां भी दूर होती हैं तथा माघ मास में विष्णु भगवान की पूजा और पीपल को तीसरी देव के रूप में माना जाता है। इस महीने भगवान विष्णु को सुबह, दोपहर और शाम को राम व श्याम तुलसी चढ़ाने से सभी पापों से मुक्ति मिल जाती है। इस महीने में तीर्थ स्थान के बाद पीपल को जल, कच्चा दूध व जल चढ़ाकर दीपक लगाने की शास्त्रों में परंपरा है।
माघ मास में प्रतिदिन पीपल देव को सींचने से सभी प्रकार की समस्या दूर होती है। एक पौराणिक कथा के अनुसार लक्ष्मी और उनकी छोटी बहन दरिद्रा विष्णु जी के पास गए और प्रार्थना करने लगी कि हे प्रभु, हम कहाँ रहें। इस पर विष्णु भगवान ने दरिद्रा और लक्ष्मी को पीपल के वृक्ष पर रहने की अनुमति प्रदान कर दी। इस तरह वे दोनों पीपल के वृक्ष में रहने लगी। विष्णु भगवान की ओर से उन्हें यह वरदान मिला कि जो व्यक्ति शनिवार को पीपल की पूजा करेगा उसे शनि ग्रह के प्रभाव से मुक्ति मिलेगी, उस पर लक्ष्मी की अपार कृपा होगी। शनि के कोप से ही घर का ऐश्वर्य नष्ट होता है, मगर शनिवार को पीपल के पेड़ की पूजा करने वाले पर लक्ष्मी और शनि की कृपा हमेशा बनी रहेगी। इस लोक में विश्वास के आधार पर लोग पीपल के वृक्ष को काटने से आज भी डरते हैं, लेकिन यह भी बताया गया है कि यदि पीपल के वृक्ष को काटना बहुत ज़रूरी हो तो उसे रविवार को ही काटा जा सकता है तथा रविवार के दिन पीपल की पूजा नहीं की जाती है, क्योंकि विष्णु भगवान ने दरिद्रा को रविवार के दिन पीपल में रहने के लिए जगह दी थी, इसीलिए लोग रविवार को पीपल की पूजा नहीं करते हैं।